दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल लर्निंग सपोर्ट बाई जासे हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें तो आज किस वीडियो में बात करेंगे यूज अप डैम्ट का हम लोग यूज कहां पर करते हैं अगर इहां पर एक लेते हैं और अखर हमें हमें कहना हम किला नथे तुम पर लानत है तुम पर ठीक है लानत है तुम पे तो इस तरह के sentence को हम लोग कैसे translate करेंगे एक simple सा sentence है तो लानत है के लिए हमने भी क्या बता है damned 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 तुम पे damned on you यानि लानत है तुम पे ठीक है तो इस तरह से आप sentence का translate कर लेंगे तो दो example आवर देखते है example number two थोड़ा इससे बड़ा एक sentence लेते है अगर हमें कहना हो कि लानत है तुमने मुझे पे सक्किया लानत है तुमने मुझे पे सक्किया तुमने मुझे पे सक्किया देखे इस तरह के sentence को आपको कैसे translate करना है तो लानत है के लिए आपको क्या use करना है सबसे पहले damned यूज़ करना है damned ठीक है damned, लानत है ठीक है, तुमने मुझ़ पे सक्किया तो ये past का sentence है तो you doubted on me you doubted on me you doubted on me, तुमने मुझ़ पे सक्किया तो इस तरह से आप sentence को translate कर लेंगे, तो यहाँ पे थोड़ा एक बड़ा से sentence देखते है, example number 3 example number 3 है, यहाँ पे sentence का example लेते है, अगर हमें ऐसा कहना हो, कि लानत है तो इस तरह का sentence आप अक्सर हमेंसा बोला करते है लानत है, अगर मुझे नहीं मिलता है जो मैं चाहता हूँ लानत है, अगर मुझे नहीं मिलता है मुझे नहीं मिलता है या मुझे मैं नहीं लेता हूँ दुनों एक ही बात है, मुझे नहीं मिलता है जो मैं चाहता हूँ जो मैं चाहता हूँ देखे, इस तरह के sentence को आपको कैसे translate करना है, यहाँ भी बहुत ही simple है, आपको simple आपका logic का आपको क्या याद रखना है लानत है के लिए आपको क्या यूज़ करना है damned का यूज़ करना है damned, यानि लानत है अगर मुझे नहीं मिलता है या अगर मैं नहीं लेता हूँ तो दुने एक ही बात है, तो अगर के लिए आपको का होगा, if होगा if I don't take If I don't take ठीक है यनि लानत है अगर मुझे नहीं मिलता है या मैं नहीं लेता हूँ जो मैं चाहता हूँ जो मैं चाहता हूँ What I want What I want What I want लानत है अगर मुझे नहीं मिलता है जो मैं चाहता हूँ damned if I don't take तो इस तरह से आप sentence का आप easily translate कर लेंगे ज़स्ट आपको याद रखना है कि damned का हम लोग को यूज कहां पर करना है जहां पर हमको sentence में कहना हो कि लानत है उस तरह कि sentence member or damned का use करके sentence को आप easily translate कर लेंगे I hope कि आपको यह video समझ में आया होगा और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें थाइक्स फोर वाचिंग इस वीडियो